पिर फॉन पिर को आज़ें है गुडिवनिंग एक गुडिवनीं इस आओ और यू में कोई प्रॉब्लम तरी है एक बाद कन्फर्म कर लिशेए है आख गुडिवनिंग मेरेन एफ दो गुडवडिवनिंग चलो एक बार confirm कर दीजिए निशिता गुड इवनिंग एक बार confirm कर लेजिए audio में कोई issue तो नहीं है ओके ग्रेट चलो मेरे ख्याल से सब लोग जुड़ गया होगे श्टार्ट कर रहे हम लोग क्लास अधिक है तो कल कुछ पढ़ा था capital वस्टिंग में और capital वस्टिंग में हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था inflation और inflation में मैंने आपको दो चीजे बताया था एक सब्द लिया था real cash flow और एक सब्द लिया था nominal cash flows कि रियल cash flow है और nominal cash flow का मतलब inflation जुड़ा है कि नहीं जुड़ा inflation जुड़ा है और real cash flow का मतलब without inflation और मैंने यह सिखाया था कि रियल cash flow से nominal cash flow में कैसी कर्वट करती है चलो class को आगे बढ़ा रहा है कितना example लिखवाया था मैंने दो example लिखवाया था सच ठीक है तो अब जब आप देना आपको दो example लिखवाया था सायथ example number three example number three हाँ दो example थे मानशी केशन बंसर मेरे ख्याल से सभी लोग आ चुके हैं तो हम लोग श्टार्ट करते हैं example number three मेरे सासत लिखना है अब year और ncf का मतलब nominal cash flow तने इसके गुड़े नहीं year और nominal cash flow one two three और आपको में nominal cash flow दे देता हूं और nominal cash flow दे दिया 80,000 याद रखना nominal cash flow में का मतलब है इसमें inflation जुड़ा हुआ है ठीक है 80,000 फिर 60,000 और 40,000 और सब इंफलेशन का rate क्या है इंफलेशन का rate है पाच पर्षेंट पर है ना पाइप पर्षेंट पर और पकका आप सब समझदार हो मैं आपसे क्या पूछने वाला हूं calculate real cash flow real cash flow निकालना first year का second year का third year याद रखना real से nominal में जा रहा थे इस बार मैं आपसे कह रहा हूं कि nominal से real में आना है फटाफट से answer चाहिए first year का क्या आएगा second year का क्या आएगा third year का क्या आएगा तो वेजिनती निशिता 76190 first year का आचुका है 76190 second year का आएगा 54422 बिल्कुस सेंग देख लेते हैं real cash flow first year का 80,000 divided by क्या करोगे 1.05 power 1 अंस का आंसर है पहला है 76190 और दूसरा आंसर आ गया मेरे पास 5442 डबल टू तो सही है 60,000 divided by 1.05 power क्या हो जाएगा 2 और थर्ड यर का आएगा 40,000 divided by 1.05 power क्या हो जाएगा 3 अंसर थर्ड यर का क्या आ रहा है बोलते जाओ 36281 ठीक है राउंड एड़ अफ कर ले तो बेंद्यू का क्या आंसर है 34554 522 आएटे वाई 1.05 एक दो तीन 34554 टी तीन 34554 ओके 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 यर का और एक जामपल अच्छा वाला एक्जामपल बिल्कुल याद रखना कि आज हमको कोश्चन्स करने है आई यह टॉपिक ही कि खतम करने वाले हम लेक्ष एक्जामपल एक्जामपल नमबर कौन सा होगा वह एक यह यह वीडियो में लैगिंग हो रहा है सबी के साथ यह इस्यू है कि आप अब कि थीक है मैं आगे बढ़ रहा हूँ वान तू प्री रियल कैश्ट लूँ कि टू थाउज़न कि टू थाउज़न और ट्वंटीफाइट थाउज़न इसमें क्या एट करना पड़ेगा इंफलेशन तो क्या जाएगा नॉमिनल कैश्ट हो अब देखो विट्टे ध्यान से गम अब सर इंफलेशन का रेट भी तो बता दीजिए इंफलेशन का रेट फश्ट इंफलेशन का रा इंफलेशन परशन पॉर्टीय को विट्ट में कैश्ट नॉमिनल कैश्टै रई हैथ है है? अब बताओ तो जानू जल्दी जल्दी आंसर देना वेट कराओ पैस्ट येर इंफ्लेशन है दस परशन सेकेंड येर है इशा 29091 फैस्ट येर का तो निकाल दिया अग्या जैस्ट येर के अच्ऑ आए nominal cash flow जान में प्रेशन मारे क्वर्शन लिख़े झाल येर क्वर्शन अबलास अब्स अब्सक्ट आएब ड्रेस को। 32,000 और इंफ्लेशन कितने पर्षेंट है 1.10 32,000 इन्टू 1.10 पहले का 35,200 35,200 पर्ष्ट येर का नॉमिनल कैश्ट वे 35,200 हाँ सभी कस ही है कुछ बच्चों ने सेकेंड येर का भी निकाल लिया मैं वेट कर रहा हूं सेकेंड येर के 43,600 सेकेंड येर चेक कर लेते हैं एक बढ़ 40,000 पहले साल जो इंफ्लेशन होगा वो कितने पर्षेंट से होगा 10 पर्षेंट इस पर्षेंट इन्टू 1.10 इन्टू 1.09 40,000 इन्टू 1.10 इन्टू 1.09 अंसर आ रहा 47 960 47960 ये बात आपको मेरे ख्याल से समझ में आनी चाहिए कि 4796 भई बढ़ आना पहली बार वच्चो का अंसर गलत आ रहा आप चलो थाड़ी है देखे ये सार इस जार आप तो समझी गया हो इन्टू 1.10 इन्टू 1.09 इन्टू 1.12 33572 अँटू 1.12 इस थीखेशन शहीं आंसर है 33572 रहे हैं अवांसे सही है सभी कस नहीं है चलो जब मैसेज नहीं करोगे अपको एक कॉंसेप्ट समझाना बिल्कुल धिहान से समझना पड़े पहीर हो यस तो मैं calculation करवा रहा था मैं बात कर रहा था real cash flow और nominal cash flow अब मैं दूसरा calculation समझाऊंगा और वो है point number two inflation ही चल रहा था inflation में point number one था real cash flow और nominal cash flow अब कर रहा है point number two जिसमें मुझे आपको सिखाना है रियल cost of capital and nominal cost of capital रियल cost of capital and nominal cash cost of capital लिखते जाना मेरे से सब्सक्राइब अब सुनना यहां से यह company और आपने लगाया है project में पैसा और इससे पैसा उठाया है यहां से पैसा उठाया और इस project में लगाया और inflation था यह नहीं पहले भी आसर इंफ्लेशन नहीं था इंफ्लेशन नहीं था तो इनको जो देना पड़ता है इनसे जो capital उठाया उस पे जो देना पड़ता है उसको हम बोलते नहीं तो हम 10 परशन लेते थे बात कितम होगे लेकिन अब inflation है तो inflation से आपका inflation है तो no doubt कि आपके पास पैसा जादा आएगा अगर inflation picture में पैसा जादा आएगा पर मांगने वाले भी तो ज्यादा मांगेगे इट मेंस यह जो cost of capital है इंफलेशन का फरक दो जगा पड़ेगा पैसा जो आएगा उसके तो फरक पड़ेगा पड़ेगा और एक इनको जो देना है उस पे भी तो फरक पड़ेगा यस मुझे बताओ इसमें इन्फलेशन है या नहीं अभी में बोल रहा हूं नहीं है तो इसका और इक नाब बोल सकते है ये cost of capital है पर इसका नाम क्या लिखना पड़ेगा रियल या नॉमिनल Real Real अगर inflation नहीं नहीं था तो इसका नाम क्या था? Real अभी तक inflation था ही नहीं Capital बिश्टिंग में तो हम लोग क्या करते थे हम लोग future के जो cash flow है Real cash flow आज ही सब का answer से है Real जो Real cash flow है उसको discounting किससे करते थे Real discounting Without an लेकिन जब अगर आप यहां inflation का adjustment कर रहे हो तो cost of capital में भी तो inflation का adjustment करना पड़ेगा इक बात एक चीज कसम खाते हैं कि real cash flow को discounting किससे करोगी real cost of capital और अगर यहां तक ठीक है और मुझे क्या सिखाना है मुझे यह सिखाना है कि real cost of capital को nominal cost of capital कैसे बनाया जाते है ठीक है चीज तो लिखोंगे इसके अंदर कैलकुलेशन ओफ कि नॉमिनल कि कॉस्ट अप कैपिकल को मैं डिसकांटिंग रेट लिखूंगा तो चाहता है कि कैलकुलेशन ओफ नॉमिनल डिसकांटिंग रेट मैंने आपसे बोला था real cash flow को real discounting rate से discounting करेंगे इस बात को मैं लिखवाऊंगा ठीक है प्रशांत जब लिखवाऊंगा तो पूरी बात को जाएगे फिर से कैलकुलेशन ओप नॉमिनल डिसकांटिंग रेट प्रॉंग अब ध्यान से समझना है पहले मैं discounting rates करवा देता हूं और उसके बाद आराम से मैं समझाओंगा लिखवाऊंगा सारी चीज़े चिंता ना करो सारी चीज़े मेरा यह कहना है और डी आर बोलो लिखना नहीं अभी सुनना है बस सुनना और डी आर बोलो तो कोई समस्या नहीं है दस पर्शन इसमें inflation एजिस्ट नहीं हुआ है लिखोगे नहीं सिर्फ तुनना है और इंफलेशन है मान लो बास पर्शन मान लो इंफलेशन है 5 पर्शन है इंफलेशन नहीं है और इंफलेशन जोड़ना को पड़ेगा 5% तो बता हिए इंफलेशन मिलाकर नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट कितना आएगा इट मेंस सामने वाले से आंसर आ रहा है 10.5% और सुन लेता हुच्छ से और एक आंसर आ रहा है इशा का 11.5% कोई है जिसका आंसर आ रहा 15% कोई है अपमें से सबका आंसर 10.5% 10% में 5% जोड़ोगे तो 10.5% आ जाएगा आपको ऐसा लग रहा है आंसका आंसर है 9.52% पर्षन पनेश्क 10.5% इस भगवान दस पर्षन में 5% जोड़ोगे तो 10.5% आएगा कि 15% आएगा चलो अंसर 15% भी आ रहा है बच्चों का मेरे बोलने के बाद पर अब सुना हाँ इश्या 15% आने लगा वाउ स्रेया 15% पर कहानी तो कुछ और ही है अब सुनो कहानी क्या है चलो अब अब मेरी बास सुनो भई पार्ट मेरी बास सुनो सारी चीज़े समझी मैं चाहेगे 15% सही है कुछ हद तक पुरी तरह से सही नहीं है ध्यान से समझना में जो कहना जा रहा हूं बड़ा इंपॉर्ट अब मैं मैंसेज नहीं देख रहा हूं एक बार कॉंसेप्ट डिस्कस करूंगा उसके बाद तर यह क्या है यह बैंक और यह कौन है तर यह राम और राम बैंक में पैसे जमा कर रहा है तक किस लिए वो क्या चाह रहा है वो बैंक से बोल रहा है सुनो बैंक बैंक आप यहां rate of interest क्या है बोले हमारे यहां rate of interest है 10% 10% अभी inflation नहीं है बीना inflation के तो यह जो rate of interest है यह real है कि nominal है इंफलेशन है नहीं है तो पक्का पक्का यह कौन सा है रियल है इसको मैं ऐसे बोल सकता हूं रियल रेट of return वी बोल सकते रियल रेट कितना परशन है 10% बोले आपको मिल जाएगा तैन परशन पर रहा है ठीक है सर बात समझने आ गई है राम अगर बैंक में पैसा जमा करें सारी बाते समझाओंगा कि सर बैंक में जो मिलता है हमको इसको कितना पशुन मिलेगा 10% पर पर कितनी बात समझो आज है इसकी कीमत कितनी है 1100 रुपए तो बोले मुझे ना ये calculator खरीदना है calculator कितने का है calculator 1100 और calculator अभी भी 1100 inflation तो है नहीं और future में भी कितने का होगा 1100 का होगा तो please bank आप बता दीजिये कि आज कितना पैसा जमा करूं कि एक साल बाद मुझे 1100 रुपए मिल जाए कोई बता सकते हैं कि आज कितना पैसा जमा किया जाए कि मुझे एक साल बाद 1100 रुपए मिल जाए मुझे एक calculator खरीदना है जिसकी आज कीमत 1100 है और inflation नहीं है अंसर कितना आएगा 1100 डिवाइड बाइ 1.10 इंपल सी बात है बोलो आज कितना रुपए जमा कर सकता हूं मैं एक हजार है एक हजार रुपए एक बैंक से मने फिर बोला फिर बोला सुनो बैंक से मैंने तो लिए साल बाद विट को मिल जाएगा आपको सीब अब भी इसमें इंफ्लेशन नहीं था अगर इंफ्लेशन पिच्टर में है तो मुझे इंफ्लेशन का भी तो पैसा दो राम गह रहा है भाई सुनों वैंक इतना दे देना कि मैं कयलकुलेटर खरीतना मौन लो कि inflation correct है पाच परशेंट। my inflation का रेट पाच परशेंट बता सकते हो बैंक सी मुझे इतना tym मिलएगा इतना पर्शंटेज चाहिए वितं इंफम नहीं होगा जमा हजारी और फित इनफलेशन कितना मिलेगा कि में अप्टेल reviewed कि ईस पर शंटेज कि निकालो बात खतम कि सब्सक्राइब कितने का अब भी दिना इंफ्लेशन के तो ग्यारा सब रुपए का था इंफ्लेशन है पाच पर्सेंट तो बैंक में अगर आपके पास एक हजार जमा करूं तो मुझे रियल तो दे नहीं देना साथ में इंफ्लेशन भी देना टोपल मिलाकर कितना मिलेगा कि मैं कैल्कुलेटर खरीद हूं कि पर्सेंटेज में चाहिए मुझे पर्सेंटेज में अगर बैंक वाला पंद्रा पर्सेंट रहेगा तो क्या मैं कैल्कुलेटर खरीच सकता हूं कैल्कुलेटर आंसर आरा 11.55% सुनों सुनों बच्चे कीमत घ्यारा सो रहेगी की बढ़ जाएगी क्या हो जाएगी इस इंफलेशन कितना है तो बोलो के ग्यारा सो प्लस पार्च परशेंट ग्यारा सो प्लस पार्च पर्शेंट टोटल मिलाकर की कीमत हो गई ग्यारा सौ पच्पन बैंक वाले से कितना मिलना चाहिए क्योंकि इंफलेशन की वजह से बैंक वाले से पर्षेंटेज में बताओ कितना मिलना चाहिए एक आंसर आया कि सर्व वाले से मिलना चाहिए इनफलेशन 15.5 पर्षण है 15.5 पर्षण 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 इसमें चाहिए था मुझे अब आ रहा है सब की सब लाइन पर 11.55 पर्षण नहीं 15.5 पर्षण सब कैसे 15.5 पर्षण ना रहा बताओगे एक बार हाँ परसंटेज में बता सकता हूं मुझे चाहिए बैंक वाले से 1155 कि इतना जमा करना है आज 1000 डिवाइड़ बाइड एक हजार इन्टु हंड्रेड तो आंसर आ गया 15.5 पॉइंट है नहीं तो पाइप पर एक सो पच्पन डिवाइड़ बाइड जर आंसर आ रहा 15.5 पॉइंट तो बताओ रियल रेट कितना है रियल सरदक पर्शन और इंफलेशन अगर जोड़के मुझे चाहता हूं कि इंफलेशन जोड़के मिले तो बोलो पैंद्रा नहीं आएगा बैंक वाला तब देगा जब मेरा काम पूरा हो जाएगा और बैंक कितना देगा बैंक वाला देगा 15.5 पर मेरा काम पूरा होगा क्योंकि यह चीजों में भी तो इंफलेशन बढ़ रहा है इट मेंस रियल रेट कितना है 10 पर्शन और नॉमिनल रेट कितना आ गया नॉमिनल आ गया है 15.5 पर्शन हाँ जी राहूल का गयाना सर यह concept समझ में नहीं आ रहा है मैं बस आप से एक ही बात पूछ रहा हूं अराम से सोच की बताओ सिंपल सी बात है हलाकि फॉर्मुला आप फॉर्मुले पर जाना नहीं शाता अभी सिंपल सी बात यह है कि जो ग्यारा सो का ग्यारा सो रुपए मिल जाएगा मतलब आपको दस प्रशन मिल जाएगा आप खरी सकते हो पर यह इंफलेशन है और बैंक वाले ने कहाँ कि अगर इंफलेशन होता है तो जो भी आपको पढ़ेगा ना इंफलेशन की वाज़े से हम देने को तहीं तो मैं यह हिसाब किताब कर रहा हूं की जो चीज 1100 ती वो एक साल बात कितने इंफलेशन की वज़ए से कितना हो जाएगा ग्यारा सोपच्पन तो बैंक वाला मुझे देगा कितना मैं जमा तो ीक हजारी कर रहा हूँ और ग्यारा सोपच्पन की चीज होगी तो बैंक वाले जो परशेंटेस देग देखो फॉर्मुला लिखवा रहा हूं काम आएगा यह फॉर्मुला मुझे निकालना है नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट समझाऊंगा एक बार फॉर्मुला जो आपकी किताबों में फॉर्मुला लिखा है हम यूजर नहीं करेंगे फॉर्मुलियो को पर जो आपकी किताबों में लिखा है वो कमसे कम लिखवा देता हूं एंडियार वन प्लस अर्डियार वन प्लस इंफ्लेशन माइनस वन और लाश्ट में पर्सेंटेज में लाना है तो इंटू हंड्रिट लगा प्लस इंटू फैक्टर समझाओंगा मैं बोलूँगा बस मुझे आंसर देते जाना चीजे बाद में समझ में आजाएगी पहले मुझे आंसर देते जाना फैक्टर इंटू फैक्टर का मतलब क्या और्ट सब्सक्राइब को इस प्रवलेशन पर जाए फिर लॉजिक पर जाएंगे पहले रिवाइशन समझें लो फिर लॉजिक पर चल रहा है है यह सुन्हां न कि इतना है 10% कि इंफेशन कितना 5% तो मालूम है फैक्टर इंटु फैक्टर को रोट वैसे तो दस पाच पंदरा होता हैं इन्फेशन मिला के रियल है 10 इंफेशन है पाच तो वैसे अगर कोई मुस्पें नॉमिनल गोलेगा तो 10 और 15 बहुत सारे बुक्स में ऐसा किया गया हमें I.C.E.I. से मतलब है वो लोग क्या करते है दस पर्शन का फैक्टर 1.10 और 5 पर्शन का फैक्टर इन्टू 1.05 माइनस 1 और इन्टू 100 कर देते तो अंसर आ गया है 15.5 पर्शन फिर से बोल दा हूँ मैं गह रहा हूँ 10 पर्शन का फैक्टर क्या आ गया है 1.10 और 5 पर्शन का फैक्टर कितना आ गया है 1.05 1.10 1.10 इन्टू 1.05 माइनस 1 इन्टू 100 तो यह आ गया है 15.5 पर्शन 1.10 इन्टू 1.05 जो भी आया वह आया 1.155 माइनस 1 कर देना मैं कह रहा हूं कि इन्ट्रेशन का इफेक्ट प्रिंसीपल भी पड़ता और जो कमारे उस पर भी पड़ता बहुत ज्यादा डीप मैं नहीं जा रहा हूं अभी सिर्फ मैं कैल्कुलेशन पर जा रहा हूं अभी स अभी लिखोगे लिखना नहीं बस सुनना है आंसर चाहिए मजह आंसर रियल 12 पर्षंट इंफलेशन 6 पर्षंट नॉमिनल बोलो रियल 12 पर्षंट इंफलेशन 6 पर्षंट नॉमिनल चाहिए निश एक आंसर आया है 18.7 18.72 पर्षंट रियल है 12 पर्षंट इंफलेशन है 6 पर्षंट आंसर चाहिए नॉमिनल 1.12 इंटो 1.06 माइनस 1 इंटो 100 18.72 पर्षंट आजी सभी का सही है 18.72 पर्षंट हाँ शिवांगे निश्यूता सभी का सही है अभी पूरा फोकस सर्य लॉजिक की लॉजिक फिर से समझाओगे क्यों एक्स्प्लेन कर दूंगा पहले क्यल्कुलेशन कर ले फिर मैं एक्स्प्लेन करता हूं वापस अभी सुनों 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 नॉमिनल है नॉमिनल है 15 पर्षंट अब अब सुनना नॉमिनल है 15 पर्षंट इंफ्लेशन है 5 पर्षंट रियल बता सकते हो क्या चैलेंज, नॉमीनल है 15%, इंफलेशन है 5%, कोई है जो रियल बता सकता है, रियल अंस का अंसर आ रहा 9.52%, सुभान सोगा भी 9.4%, मतलब करोगे क्या, फैक्टर डिवाइडेड वाइ फैक्टर, अच्छा सार, मतलब, मतलब 9.52%, थोड़ा सा हमें जगरत पढ़ेगी याद करने वाली, सर अगर हमको नॉमीनल में पहुचना है, मतलब वैसे तो प्लस करते है, रियल में इंफलेशन प्लस, प्लस की जगह क्या होगा, मल्टिप्लाइ, फैक्टर इंटू फैक्टर, और अगर हमको सर नॉमी दिवादेर बाइ 1.05, एक्जामपल, एक्जामपल लिखो, दो एक्जामपल लिख भाऊंगा, दोने एक्जामपल से हमको आइडिया होगा कि कैसे है, एक्जामपल, एक्जामपल नॉम्बर वन, आजी कॉपी में होना चाहिए, यह कैसे निकलता है, 0.00, 1.6, एक्जाम बाहिए, यह कैसे है, प्ली सिर्था, लिख पर्ञांग, बाहर झाइए, पेऑ्चर, साम्ठाव, से एक्जामपल लिख एक्जामपल्या बाहिए, लिख यू शक्र लích लिख लेए, गूँद को एक्ट्रेश के शिंपले, ग्पुली साम्पलाग, लिख लोग काम आये, speed चाहिए मुझे, मैं जो फॉर्मिले से मतलब यह नहीं है, factor into factor करना, यार रखना, nominal पे जाना, मतलब inflation add करना पड़ेगा, मतलब सर सीधा कर लेते हैं, ndr is equal to factor into factor, 1.17, 1.04, minus 1, और into क्या कर दोगे, 100, 21.68% है, 12, हाँ जी, बिलकुल सही है, 21.68, 21.68% सभी का सेंगर, और दूसरा, जो पूछा था, वह यह एक बार लिखवा देता हूं, टेंशन कहता हूं, nominal discounting rate, 18%, inflation, 5%, real discounting rate, inflation हटाना है, inflation को हटा के बोलो, हटाना है, मतलब divide, answer विजनती आ रहा है, 12.38%, मतलब 1.18, divided by 1.05, minus 1, और into क्या कर दोगे, 100, answer कितना आ रहा है, 12.38%, 38, 39 चल जाएगा, question है, च्टेक, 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 हाव तो चल्पुलेट, NPV, प्लाड़ोट, प्लाड़ोट, real cash flows, मतलब inflation नहीं, शुड़ बी, discounted, with, real discounting rate, एक बात कसम खाना, अगर inflation नहीं, cash flow में भी inflation मत डालना, discounting rate में भी inflation मत डालना, real cash flow कभी भी discounting होगा, वो किस से होगा, real discounting rate से, लेकिन जब अगर आप cash flow में inflation add करो, adjust करोगे, तो discounting rate में भी inflation adjust करना, बढ़ाएगा, मतलब मैं दूसरी बात दिक्वाने जा रहा हूँ, nominal cash flows, should be, discounted, with, with, nominal discounting rate, यह दो चीज़े याद रहेगी, तो बात खतम हो जाएगी, हमको एक बात याद रखना कि अगर real cash flow दिया है, तो real discounting rate, nominal cash flow दिया है, तो nominal discount, ICAI क्या करने वाला है, ICAI question में आपको देदेगा real cash flow, और discounting करने के लिए बोलेगा, discounting rate देगा, nominal, उल्टा सिदा करेगा हूँ, आपको एक चीज़ मिसिंग देगा, real देगा, inflation देगा, nominal, सर्थ एकाद example करा हूँ, तो उस पास समझ वाएगी, यह लिख लिया है, example से सारी बात समझ वाएगी, अचीज़, लिख लिया है, example, लिखोगे अधियां से, cost of project, रुपीज वन लेक, cash flows, one, two, three, 70,000, 50,000, 40,000, discounting rate, 10% per annum, calculate, NPV, assuming, no inflation, मैं यह एज्यूम कर रहा हूँ, कि inflation ही नहीं है, आपको, it means यह जो cash flow दिया है, वो real cash flow दिया है, जो discounting rate है, वो real discounting rate है, और आपको NPV निकालना है, इसलिवाइट वाले तरीके से करना है, कि factor वाले तरीके से, कुछ से भी कर सकते हैं, अब मैं NPV निकालने की कोशिस कर रहा हूँ, NPV, it means, दोनों चीज़े, real cash flow, and real discounting rate, real cash flow and real discounting, NPV निकालने की कोशिस कर रहा हूँ, और factor वाले तरीके से कर रहा हूँ, बसे divide वाले तरीके से भी कर लो, कोई फरक नहीं पढ़ा है, NPV is equal to, अंसर आगया, तनिस्क का 35011, वेजनती का भी 3.0, divide वाले से तरीक है, सभी का device, NPV चाहिए मुझे 35011 आ रहा है, सभी लोगों का, लगभग, अच्छा factor को यूज कर रहा है, तो 34970, ठीक है, मैं दोनों तरीके से कर ले ता हूँ, सब्तर अजार divide, पहले divide से, 1.10 पावर 1, प्लस, 50,000, divided by 1.10 पावर 2, प्लस, 40,000, divided by 1.10 पावर 3, मैनस क्या करोगी, एक लग, divide से, अंसर कितना आ रहा है, 35011, 35011, सही है, क्या factor वाले से भी कर सकते हैं, कुछ, हाँ सर, कैसे, बात तो एक है ना, बात एक नहीं कुछ समझाने की कोशिश करोंगा, 27,000, 10% का factor क्या आएगा, 0.909, 50,000, इंटू 0.826, प्लस, 40,000, 0.751, मैनस, एक लाग, अंसर बोले, 34970, 826 लेखा, 0.826 ही तो है, 0.751 थी, इतना तो याद रहता है, आंसर बोलो, आंसर आंसर, 34970, 34970, सर्फ दो-दो से करना है, कि एक्जाम में दो से नहीं करना, एक से ही करना पर कुछ समझाने की कोशिश करों बस, अब लिखोगे, इन्फ्लेशन रेट, 5% per annum, 41 का जो डिफ्रेंस आ रहा है, वो सिर्फ फैक्टर की वजह से आ रहा है, आप उसे इग्नॉर कर दीजिए, चल जाएगा, मैं कह रहा हूं, पॉइंट नमबर टू, सपोज, इन्फ्लेशन रेट है, 5% per annum, then calculate, NPV, using, nominal cash flow, and a nominal discount, उसी example में, जो cash flow आ रहे थे, 70,000, वो real थे, उसमें हमें, inflation जोड़ना है, 5% यहां भी जोड़ना है, यहां भी जोड़ना है, पहले real cash flow को, nominal cash flow में convert करोगे, फिर real discounting rate को, nominal discounting rate में convert करोगे, और उसके बाद, फिर हमको NPV निकालना है, यह NPV बिल्कुल simple, ऐसे ही करते आ रहा है हम आज तक, inflation को भी consider करना है, इट मेंस मुझे cash flow कोंसा निकालना पड़ेगा सबते पहले, मुझे cash flow निकालना पड़ेगा, nominal cash flow, पहला काम करते हैं, पहला काम है, हमें निकालना पड़ेगा, nominal, cash flow, year, और, nominal cash flow, बताओ, first year का कितना आएका, nominal discounting rate 15.5% सही है, पहले nominal cash flow निकालने हम लोग, पहला कितना है, 70,000, कितने percent से बढ़ाना है, 5%, 73,500, P का निशिता सही है, वजनती सही है, 73,500, second year का चाहिए, second year का, second year का एक answer आ रहा है, 55125, 55125, क्यासे निकालोगे, 50,000 प्लस, 50,000 प्लस 5%, 55125, correct answer, third year का चाहिए, 40,000, third year का, 46305, correct answer, 46305, और दूसरा मुझे क्या चाहिए, एक तो यह होगे, nominal cash flow, और दूसरी किस चीज की ज़रुत पड़ेगी, nominal discounting rate, factor into factors, मतलब सर, 1.10, into 1.05, minus 1, into 100 कर देंगे, तो answer कितना आ गया है, 15.5%, पर रहे हैं, चलो अब NP भी निकलते हैं, 73500, divided by 1.155 power 1, plus 55125, divided by 1.155 power 2, और 46305, divided by 1.155 power 3, और minus कितना करोगे, एक लग, वो तो आज कही है ना, प्रोजेक्टम तो आज ही पैसा लगा रहे हैं, इसलिए एक लग, क्या answer, हाँ divide वाले तरीके से कर रहे हैं, मैं factor वाले से लिए, क्या answer वह ही आएगा जो पहले निकला था, अजी निशाम सेम एन पी वी आएगा, यस, answer आ गया और answer आ गया, पी पाइफ, जीरो डबल बन, ठीक है, और पहले answer कितना आया था जब रियल रियल को कर रहे थे तो, पी पाइफ, जीरो डबल बन, और इससे भी answer कितना आ रहा है, पी पाइफ, जीरो डबल बन, क्यों answer एक जैसा आ रहा है क्योंकि दोनों में inflation का effect लिया है, हाँ, एक ही बात है, एक्जाम में कैसे करोगे, एक्जाम में या तो नॉमिनल नॉमिनल कर लेना, या तो रियल रियल करते हैं, ठीक है, वो आपके, आपको ICAI क्या देगा, मेरी बात समय, ICAI आपके सब खेलेगा, कैसे खेलेगा, आपको cash flow देदेगा नॉमिनल, और discounting rate देगा रियल, किसी एक को convert करना पड़ेगा, बस इतना सा याद रखना, discounting rate को convert कर देना, या तो cash flow को convert कर देना, आपपर depend करते हैं, अच्छा factor वाले तरीके से भी हो सकता है, मैं factor वाले तरीके से कर रहा हूँ, पहले present value factor निकाल लो, present value factor, 0.909, अच्छा, divided by 1.05, power 1, factor पहले साल का factor कैसे आएगा यार, 15.5% का, 1 divided by 1.155, अच्छा, यह है, sorry, 0.6, कि पहले साल का factor होगा है, 750, यह दूसरे साल का factor, यह तीसरे साल का factor होगा है, ठीक, यह कितने परशन का factor है, अगर मैं इसको डिवाइट कर देता हूं, अगर इसको डिवाइट कर देता हूं, तो मैं इनफलेशन से के रेट से, तो क्या answer यही आएगा, कौन mathematics है, पहले 10% से, फिर 5% से और यह आंसर तो यही आना है ना है, आप तो 15.5% से कर रहा हूं, आंसर सेम आएगा, मैं यह समझानी की कोशिश कर रहा हूं, आपको present value factor निकालना अच्छे से आरता है, आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते थे, 1 divided by 155 और काम करते जाते हूं, तो 1 divided by 1.155 करूंगा, तो answer आएगा 0.866, 0.750, 0.649, मेरा यह कहना है, अगर 10 person का मुझे factor मालूम है, और उसको मैंने यह real है, और उसको मैंने 5 person से all divide किया, तो क्या answer यही आएगा, यस, ऐसे भी हो सकता है, तर यह time burst मत करो, सीधा सीधा factor किस से निकालो कि 15.5 है ना, तो 15.5 से निकालते बात करते हैं, तो answer तो फिर तो आ जाएगा, NPV बहुत ज़्यादा मुस्किल नहीं है, NPV is equal to 73500, पहले सलगा factor कितना आया था, 0.86655125, दूसरे सलगा factor, 0.750, plus 46305, मैनस क्या करोगे, एक लाख, अंसर कितना आ गए? 35011 नहीं आएगा थोड़ासा अलग आएग, अंसर चाहिए मुझे, क्याती का ल्याद, 35, 35047, 34970, कैसे आ रहा है, इशा चाहिए, 35047, जी, जो फैक्टर लिखा उसके इस, 35046, 35046, वामांची रही है, अधर रही है, अधर रही है, अधर लाख, वामांची रही है, फ्रोगे, ट्रूप्र आधर यह रही है, चलो एक चैलेंज वाला एक्जामपल और इसके बाद सीधा एक्जाम के कोशन एक चीज़ बर याद रखना रियल को रियल से और नॉमिनल को नॉमिनल से हाँ जी चैलेंज वाला कोशन है चैलेंज वाला जो करके बताया एक्जांपल मैं टाइम दूंगा आपको कौन से एक्जांपल है एक्जांपल नमबर है पता रहीं को जो भी चल रहा हूं पॉस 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 एर नॉमिनल गज्वास एंज्वी पॉस कि परटे थाउजंद परटे थाउजंद रटे थाउजद यार दिया है और नॉमिनल कश्जभोव दिया कि और लिखो कि कॉश्ट अप्रोजेक्ट रुपीस 50,000 इंफलेशन रेट पाच परशेंट पार है नूँ प्रिजेंट वली फेक्टर दे देता हूं मैं आपको किसके सबसे रियल डिस्काउंटिंग रेट प्रिट पैस्ट यर का फैक्टर है पॉइंट एक सेक्ट तो यह वो क्यों दूंगा बता रहा हूं ना फर्स्ट यह का फेक्टर है पॉइंट एट नाइन जीरो और सा सेकंड यह का फेक्टर है पॉइंट 792 और थर्ड यह का फेक्टर है पॉइंट सेवन जीरो और किस के हिसाब से रियल के हिसाब से कैलकुलेट एन पीबी अभी रुको अभी कोश्टन कतम नहीं हो कोश्टन कतम नहीं आप होते तो इस कोश्टन को कैसे सॉल करते याद रखना नॉमिनल कैश्ट लोग को अगर डिसकाउंटिंग करना है तो रेट को अंसास रही है नॉमिनल या तो फिर दो ही तरीके है यह जो रियowan ते को किस में कर दो नॉमिनल है या या फिर जो जो नॉमिनल कैश्ट लो ए उसको किसमे कर सकते हैं कि कर सकते हैं किने कर दिया और जैसी आप इसको रियल में कनवर्ट करोगे तो आपका अंसर आजाए भाइस प्लीज आप समझने की कोशिश करो आप होते तो आप किस तरह से काम कर सकते थे nominal cashflow से inflation हटाते हैं किसमें convert कर लेती है है और real discounting rate का factor तो दिया ही नहीं है तो वही मैं पोच रहा हूँ calculate NPV using nominal cashflow and nominal discount हा निशांत आपका अंसर है 36902 पर मैं जैसे चाह रहा हूं तनिसक का अंसर है 20659 अब मैं वेट कर रहा हूं सभी के अंसर का सोच समझ के करें झाल समझ के अंसर है 30छ एंसर शड़ायारी से उच्यान मैं छाल त Communist me झाल झाल वजनती 20659 रोवन का भी आंसर है 20659 वाव अब आंसर अलग-अलग लगाना श्टार्ट हो गया है 20660 अंकुष 20644 सब क्या अंसर अलग-अलगा रहें इल्ग विनाय 25580 और यह जिरो यह श्टार्ट अंसर और अलग-अलग है पही सब क्यांश्र सुनो सुन लो सुन लोो अब मेरी बात समझने की कोशिश कुछ बच्चों को ऐसा लग रहा था कि मैं यहां टाइमप्स कर वा रहा- यात करो मैं ऐसा कुछ कर रहा था यहां अजीब सा काम. सर काम क्या कर रहा थे मैंने कहा कि मुझे रियल डिसकाउंटिंग रेट का फैक्टर पता था याद करो यह निकाला कैसे था आपनों को ने बस यह बता यह निकाला कैसे था सर हमने सीधा 15.5 आजी कुशल का भी अंसर आ गया पर मेरा कोश्चन है कि यह कैसे आ रहा है एक तरीका जो आपने बताया कि सर 1 divided by 1.155 कर लेंगे पर मैंने और भी आपको समझानी की कोशिश कर रहा था मैं कह रहा था यार इसका और एक तरीका था और एक तरीका था 10% का फैक्टर 10% कौन सा रेट था सर रियल डिसकाउंटिंग रेट था और उसका फैक्टर था 0.909 और सेकेंड यह का फैक्टर था 1.05 से और इस फैक्टर को डिवाइट कर रहा था मैं 1.052 से अगर मैं यह सब्द नहीं देता कि नॉमिनल कैश्टर और एंडियार को यूच कीजिए तो आपके लिए आसान था बस मैंने यह दे दिया इट मैं अब मुझे फैक्टर निकालना है अगर मैं फैक्टर की बात कर डिवाइट किस से करोगे यह 1.05 और दूसरा फैक्टर क्या था पॉइंट 792 डिवाइट करोगे 1.05 और तीसरा था पॉइंट 704 ऐसा कोश्चन आज तक आया नहीं है पर आ सकता है अंसर पैक्टर बताते जाओ 0.89 डिवाइट 1.04 0.84 0.718 0.608 और बच्चों को लग रहा है मेरा मैस बहुत स्ट्रॉम हो गया है इतने स्पीट से चलो अब निकाल रहा है एन पीवी 40,000 इंटू 0.848 प्लस 30,000 इंटू 0.718 प्लस 25,000 इंटू 0.608 मैनस कितना कर रहा है हम लोग अच्छा इसर एंट बीवी कितना आ गया है है तो जिरो सिक्सिक्स जीरो अच्छी विन्हें सही है वेजनती सही है पस कॉंसेप्ट बस इतना था यह मैं संझानी की कोशिश कर रहा था प्र आए चलोगा आजा है इंस्टिट्यूट के कोश्ण करें एक आद दो कोश्ण करते है आईडिया होगा की कैसे है गर के कोश्ण आजी बुक है तो बुक ओपन कर लीजिएगा जिल लोगों को बुक मिल चुकी है कोश्ण नमबर 44 सर यह कोश्ण कहां कहां है यह आई सी एई हमारे इस्टडी मटिरियल का कोश्ण है और अगर इस्टडी मटिरियल में जाओगे तो क्यापिटल बस्टी में कि टेश्ट यह नॉलेज मतब लाश्ट में जो प्रैक्टिकल कोश्ण दे दिया रहता न उसमें कोश्ण नमबर 17 जो नया इस्टडी मटिरियल ए एफम उसका यह कोश्ण डालके रखा और प्लीज इस कोश्ण को बहुत प्यार से बनाएं विट प्रेजेंटेश्ट अगर नहीं भी बुक आई है तो चिंता मत करो यह दिख रहा है कोश्ण और देखकर काम करेंगे जिन लोगों के पास इस्टडी मटिरियल होगा तो अपना एसम देख लेना कोश्ण नमबर 17 एसम में पढ़ना कोश्ण को बनाना कोश्ण लिखा अब फर्म हैज प्रोजेक्टिट इड़ फॉलूइंग कैश फ्लोव प्रॉम प्रोजेक्ट अंडर इवैलविश्ण कैश फ्लोव 0 70 मतलब 70 लाक रुपय जा रहा है और पहले साल में आएगा 30 लाग दूसरे साल में आएगा 40 लाग तीसे साल में आएगा 30 लाग अभी ये जो कैश फ्लोव ना मिज प्रॉब कैश फ्लो हो जो दिया है वह कौन सा दिया है nu nominal कह छॉष्टब कीतना दिया है दस परसन है यह दस परसन रिएल discounting rate है है याμεनल आल ए और कैशलो Numinal है साब-साब लिखा है कि cash flow में nominal cash flow है information को edit करने के बाद cash flow है और लेकिन मैं आप से बस یہ पूछ रहा हो जो cost of capital दिया है यह क्या दिया है नॉमिनल दिया होगा कि रियल दिया होगा है रियल वजा रियल डिस्काउंटिंग रेट है सही है पर रियल डिस्काउंटिंग रेट है यह कैसे पता लग रहा कि यह रियल डिस्काउंटिंग रेट है बात पहली बात पहली बात अगर कहीं कुछ ना लिखा हो कहीं कुछ ना लिखा हो अगर यहां कुछ भी नहीं लिखा रहता है इंफ्लेशन की विस्ए में तो मैं इसको है या के पूमान डिया है है इंफ्लेशन देया है तो हम मतलब इसक्त है इते है इंफेस्ट पाश्फ परशक्सर का आपको बताना ऑजर्यक्ट इस यांच कुछ नहीं बोला है ओ यह कुछ नहीं बोलता अगर मैं कह में कह रहा हूं कि कुछ भी नहीं पूलता यहाँ यह कि बहूय की इंफ्लीशन जुड़ा ए करके पिर से कोशन कि ऐसंजी कुछ बतДаऊने में है तो इसको क्या मानतphy इसको भी रियल मानते हैं इसको भी रियल मानता है ठीक है अभी तो कोई समस्या नहीं है हमें क्या निकालना एंपीवी और एंपीवी पॉजिटिव आईगी तो एक्सेट करेंगे कैसे करना चाहते हो करना कैसे चाहते हो जरा बताओ दो तरीके करने के सर आई सी यह ने दोनों अल्टरेटिव से कर लिया मतलब यह अल्रेडी इंख्रेशन है इसको हम कमवर्ड कर दें इस को भी सार हमव स्वैब्ना नॉमीनल स्वेस्ज्म रिट कर्थे और एंपीवी निकाले ठीक है को स्फ्ज्ज्ज् नंबर होटीव vivid निकालते अट्षिन ननिकालते हैं तो करें येस एस पर ICI ने दोनों तरीके से कर रखा है अल्टरनेटिव वन अल्टरनेटिव टू आप दोनों तरीके से कर सकते हो आंसर रही किया ना तो वर्किंग नॉट नमबर वान अल्टरनेटिव टू देखने की ज़रूरत नहीं है वन पॉइंट वन जीरो वन पॉइंट जीरो फाइफ कि माइनस क्या कर दोगे वान और लाज्ट में टू हंड़र जाएगा कि अंसर अग्जाम में बस 15.5 मत लिखे देना कुछ और आएगा तो वैसे काम करना 15.5 पॉइंट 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 पाइट करेक्ट अंसर आठ नमबर और वोश्चन है कैसे बनाओगे आइसी एएए का प्रेजेंटेशन के सबसे मना रहे हैं लिखोगे कैलकुलेशन आप एन पी भी देखो मल्टीबल चोइस कुश्चन नहीं है मैं मान के चल रहा हूं मैं मान के चल रहा हूं कि आठ नमबर का कुश्चन आ गया अब हाला कि वह जमाना नहीं रहा आठ नमबर मला मैं टेबल बना के कर रहा हूं जिन बच्चों को एक लाइन में करना है कर सकता है टेबल बना कर कर रहा हूं प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कुंसा वाला लेने हैं हम किस को यूज कर रहा है यहां लिख लेना हम सर नॉमिनल कैश फ्लो को डिसकाउंटिंग कर रहा है किस से नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट से नॉमिनल कैश फ्लो को नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट से और नॉमिनल डिसकाउंटिंग रिट हमने कितना लिया है कितने परशन के सबसे 15.5 परशन के सबसे और यहां क्या जाएगा एमाउंट और यहां क्या जाएगा प्रेजेंटेशन से करते हैं टाइम ना रहे क्योंकि RTI से जो आंशाशीट आती है वह आपके नंबर कार्ड देता है तो कोशिश करना जितना हो सकता है कि आप प्रेजेंटेशन प्रॉपर करो अगर नंबर चाहिए तो मैंने बहुत सारे बच्चों के आंशाशीट चेक किया उनका यह कहना है जो चेक होक मिला और हाला की एक्टूरेट है अंसर कोशिश करना अगर टाइम नहीं है तो अलग बात है पर कोशिश करना प्रेजेंटेशन प्रॉपर करो ठीक है सर तो सबसे पहले क्या जाएगा कैश आप ख़लो पॉस्ट प्रोजेक्ट जीरो वन क्या यह काम रुपीज इन लैक्स में हो रहा है रुपीज इन लैक्स लिख दिजीएगा कि इतना लगाना है आज प्रोजेक्ट में कोशिश नहीं है या लोकुशिश शत्ता लाक और सत्तर लाक का प्रेजेंट वैल्यू कितना है का सत्तर लाक सत्तर लाक ठीक है कैश इंफ्लोज और कैश इंफ्लोज में कौन सा वाला कैश प्लोज ले रहा है आप नॉमिनल कैश प्लोज प्रेश्ट इयर्ट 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 इस चालेश इस त्रेस्थ एक्टर वन दिवादए 1.155 0.866 0.750 0.649 नपी भी निकाल लिए बच्चों ने हम थोड़े से अभी आराम से चल रहे है 0.866 तो सर यह आगे 25.98 और यह आगे सर 30 और यह आगे 19.47 कुछ बच्चों का कहना कि आज कल इतने आसान कोश्चन नहीं आते हैं पहले तो थे ही नहीं अभी आया नहीं नियु इस्टडी मैट में पहले तो यह कोश्चन थे ही नहीं अभी अभी आए हुए तो पी वी सी आई कितना आगे है हमारा एन पी वी सी आई 75.45 तो क्या एन पी वी निकल सकता है येस 75.45 5-70 अंसर आगे है 5.45 क्या प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए है येस एन पी वी पॉजेटिव है प्रोजेक्ट इस वाइबल त्यूट टू एफ लेक्ट गुजेटिव है अंप अच्छेटिव है ये लिए बिल्गों सहीं बोल रहें है बैजम आएक एक कोस्टिन आएक है है मुस्किल कोश्चन आएगे है है कर दो गया को पर फोर्टी फाइफ आपकी बुक का और इस टड़ी मैट में भी एकुस्चन है और study matter में question number कौन सा है question number है 18 question number है 18 अगर जिन लोगों को book नहीं भी मिली है वो study material चेक कर सकता है तो study material में taste your knowledge करके question number 18 मिलेगा हाँ जी आपको इस्वास नहीं होगा मैं आपको question paper बताँगा कुछ questions बहुत ज़्यादा easy मिलेगे आपको और कुछ questions बहुत ज़्यादा मुस्किल मिलेगे तो जो easy है कम से कम वो तो आएगा भी आपको taste में समझ में आएगा कि किस तरह से question सकते हैं पहले ये question देखो और मुझे बताओ क्या ये आप से हो सकता है एक बर पढ़कर बताईए क्या ये question आप से हो सकता है आपके इश्ड़ी मेटियल का ही question है 30, 40, 30 जो cash flow है वो expected price after inflation दिया हुआ है और cost of capital 10% है कुछ ना कहा जाए तो real की nominal तो real हुआ है यह थीक है expected annual rate of inflation फाच परशन शो how the viability of the project is to be evaluate समस्या यह है कि present value factor दिया हुआ है present value factor दिया हुआ है और सीधा करेंगे ज्यादा टेंशन नहीं लेगे present value factor दिया है तो देने दो कोई फरक नहीं पड़ रहा है आप पिर nominal cash flow को real cash flow में कर सकते हो दोनों तरीके से कर सकते हो दोनों तरीके से कर सकते हो कि alternative one आप real cash flow और real discounting rate ले सकते हो इसको आपको किसमें convert करना पड़ेगा real cash flow में और alternative two है कि nominal cash flow दिया हुआ है और आपको जो discounting rate है वो कौन सा discounting rate nominal discounting rate लेना पड़ेगा बात खत्म हो चाहिए home work है ये कुछ आपके लिए home work है home work करोगी रात में बहुत ज्यादा चैठिंग करते हैं अब मैंने कल ही बोला था कि home work देने वादा हुआ है लाश्ट कोश्चन आज की ग्लास का सर फैक्टर दिया है तो क्या हमें वही फैक्टर यूज़ करना पड़ेगा जरूरी नहीं है हाँ होमवक कॉपी में करोगे होमवक कॉपी में कि फिरसे बोल रहा हूं इसको जो बनाओगे कॉपी में करोगे दूसरा कोश्चन यह आया कि सब फैक्टर दिया है तो क्या इन्हीं फैक्टर को यूज़ करना पड़ेगा नहीं आपनी जो पिछला कोश्चन किया है सेम कोश्चन है आप यह वाला फैक्टर यूज़ कर सकत यह इंस्ट्यूट्यूट्स ने भी किया है कि लाश्ट कोश्चन बना ले खतम करें गानी यह लाश्ट कोश्चन और आज की ग्लास का आखरी कोश्चन कि अ सब्सक्राइब का एक स्टेटी मेंटिविल का कोश्चन नमबर 19 पढ़ते हैं क्या क्या कर सकते हैं पहले सोचते हैं क्या क्या कर सकते हैं कि पढ़े एक बार कोश्चन कि के लेम रिक्वायर्स कितना रुपे चाहिए 15,000,000 रुपे लगाने वाले नियू प्रोजेक्ट में कि पॉर्टिया है जीरो और हर साल का डप्रीशिचन कितना है 5,000,000 रुजेट की लाइट कि इतनी है कि उद्ध में विलो आप्रोजेक्ट रेवनिय पॉस्ट एक्स्लूडिंग डप्रेशिशन इग्नोरिंग इंफ्लेशन मतलब यह क्या दिया हुआ है रियल जो भी दिया होगा रियल कैश्ट लो इसे दे रखा 10 लाग 13 लाग क्यों लग और पांच लाग 6 लाग साड़े छे लग सी एफटी निकलते हैं हम लोग सबसे पहले क्या लिखते हैं सेल्स माइनस कोष्ट जो आता हुआ आता सी एफ बीटी एफ बीपोर टैक्स और उसक एजूमिंग कोष्ट ऑप कैपिटल तू बी 14 परसे बीटी इंफलेशन रेट पर रेवेन्य और पॉष्ट आर इस अंडर नौ परशन पहले साल इनफलेशन दूसरे साल 8 परशन तीसरे साल 6 परशन और कोष्ट में भी 10 परशन 9 परशन 7 और 14 परशन के साब से फैक्टर दे और एमाउंट जो है वो निरेश्ट रुपीज में करना है और आपको एन पी निकांगा है एट्सिट परशन कि सोचो कैसे करें किसी बच्चे को लग रहा था कि सर आसान कोश्चन आप इतना आसान नहीं आता तो यह लो मुस्किल हो गया किया जा सकता इस कोश्चन यह रियल है इसको नॉमिनल बनाते है फिर सोचेंगे क्या करना है यार क्योंकि मेरी बात समझो मेरी बात समझना इन्फ्लेशन का रेट अलग अलग है तो आप इसको केनवर्ट रियल में अपकर ही नहीं सकते आप डिसकाउंटिंग रेट वगिरा बाद में जब भी इन्फ कैश्टो लेकर ही काम करना होगा इन्फ्लेशन का रेट अलग है अगर इन्फ्लेशन का रेट रेवेन्यू में अलग है कोस्ट में अलग है तो आपको किसी लिखोगे working note number one calculation of revenue आफ्टर इन्फेशन यह वन बढ़ाओ कितने बर्सन से इन्फेशन है रेविन्यू में नाइन पर्सन बताओ कितना आएगा दस लाक इन्टू वन पॉइंट जीरो नाइए तो दस लाक इन्टू वन पॉइंट जीरो नाइए तो सरी आगे दस लाक नब्बे अज़र बिल्कुल सही इशा अब ऐसा है तो सेकेंड इयर का बता दो रेवेन्यू की बात करो सेकेंड इयर तेरा लाक सेकेंड इयर कांसर चाहिए अंसर आ रहा 1 5 3 0 3 6 0 अभी का 1.09 नहीं इंटो 1.08 पहले साल 9 परशन से फिर 8 परशन से इसफ़रे अंसर कितना आ गया है फाइनल 1 5 3 0 1 5 3 6 0 3rd year का बलो 14 लाक इंटो 1.09 1.08 1.08 1.06 119 119 466 119 149 169 15 15 15 16 16 17 कि वर्किंग नॉट नमबर टू अभी क्या निकाल रहा है कैलकुलेशन ओफ कोश्ट आफ्टर इंफ्लेशन लिख लेना आफ्टर इंफ्लेशन अब जब हम सी एफटी निकालेंगे तो बात करेंगे कि डेप्रिशेशन का क्या करता है कि पर्स्ट इयर एकेंड इयर थर्ड इयर पांच लाख इंटू इनफ्लेशन करेट कितना है वन पॉइंट वन जीरो यहां कितना जाएगा पांच लाख पिच्छा से जार और शे लाख वन पॉइंट वन जीरो और वन पॉइंट जीरो नाइन तो सेवन नाइन सेवन वन नाइन फो डबल जीरो और इसके बाद छे लाख पच्छा से जार वन पॉइंट वन जीरो वन पॉइंट जीरो नाइन और उसके बाद वन पॉइंट जीरो सेवन एट डबल त्री नाइन जीरो पाइफ ठीक है ये दो चीजे पता है तो आप सिदह एन पी भी निकाल रहा है ठीक है देखो के मेरे सासत कैलकुलेशन ओप एन पी भी आप क्या यूज कर रहे हैं नॉमिनल कैश फ्लो एन नॉमिनल डिस्कांटिंग रिट कितना साल है तीन कि वान तू त्री सबसे पहले लिखेंगे और रेवेन्यू रेवेन्यू कितना था दस लाख नभी हजार तस लाख नभी हजार फंद्रा लाख तीस जार तीन सो साथ त्रा लाख छे जार शे सो नौशो पैसेट और इसमें से माइनस करेंगे और पॉष्ट अप्र इंफेशन ले रहे हैं लोग है ना पांच लाख पच्यास जार तात लाख उन्निस जार चार सो और एट थ्री थ्री नाइन नाइन सेरो फाइए आप लाख उन्निस जार और रेवेन्यू में से सारे कॉष्ट माइनस कर देते हैं तो उसको बोलते हैं सी एफ बी टी कैस फ्लो बिफोर टेक्स कि इसमें से फिर क्या माइनस करेंगे हैं में डेप रिशिश अचा आंसर आ गया पाच लाख चालिस एजार आट लाख दसजार नौ सो साथ और नौ लाख तेविस जार अच्छा ये गलत आंसर है मैं देखकर लिख लिया था इसमें से माइनस क्या करना है यार डेप्रेशिशन क्यों माइनस करते में लॉजिक समझाया था बाद में डेप्रेशिशन किसी को देना थोड़ी नहोंता कि महगा हो गया कर डेप्रेशिशन पर इंफ्लेशन का इफ्ट नहीं पड़ता है कहीं लिख लेना कॉपी में डेप्रेशिशन पर इंफ्लेशन का इफैक्ट नहीं पड़ेगा मतलब सर यहां कितना आएगा पाचलाग और पाचलाग और पाचलाग अ हां टेक्स सेविंग्स टेक्स सेविंग का फ़र्क पड़ेगा इसलिए अप्रेशिशन माइनस कर रहे है बिल्कु सहीं तनिस तो यहां आ गया पी बी टी चाली से जार तीन लाग दस जार नौशो साथ चार लाग तीरा जार जीरो सिक्स अब हमको क्या करना है? टेक्स निकलना है? टेक्स का रेट दिया है क्या टेक्स का रेट 35% 0.35 into चाली से 1088 36 14457 टेक्स का अंसर देरे मुझे यह समझे नहीं है? टेक्स के बाद टेक्स के बाद करोगे? 255, 255 ठेक्सplicbandi ता है इस शॉच्छा है? यह भी मैं है एंदा यह पkellगे लीचeton टेक्सक्रशकी के नहीं यह थी अवर स्वफेशक्रेश्वाब्ड़ में है? कि इस ब्रफ टेक्स कि पांच लाग 40,000 मैंनस 14 था उच्टे पांच लाग 20,000 आप आप भी सही कर रहा है अगर आप निकाल के डाप्रेशिशन आड़क करोगे तो यही आंसर है आप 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 और यहीं कर देते हैं हम इन्टू प्रजेंट वैडिफेक्टर और याद रखना कि कौन सा रेट लेना है नॉमिनल के रियल नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट लेना है नॉमिनल कैश फ्लो है तो नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट लेना है सिंपल है हाँ इशा अब सवाल ये है कि ढूंडो कहा है नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट कोश्चन चलो जी बता दो कि नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट ये जो दिया है कितना पर्षेंट 14 पर्षेंट ये नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट है ये रियल डिसकाउंटिंग रेट 14 पर्षेंट सही है 14 पर्षेंट फेक्टर हुए दे रख है नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट है कि लियल डिसकाउंटिंग रेट कोश्चन बस इतना सा है अगर今天 अगर ये रियल है तो अगर है इम्मार इसको नॉमिनल बना कर र Wii बिढ़ अगर यह रियल है तो नॉमिनल बना कर बता दो फिर इस तो भाई सिंबल सी बात है बाद में डिसकूस को एक बात समझ लो जहां भी रेट इंफलेशन अलग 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 है तो जो भी रेट दिया रहेगा वो कभी भी आपको रियल नहीं दिया रहेगा सर इसको याद करना पड़ेगा कि हां common sense है आप बस इतना समझने की कोशिश करो जहां भी रेट अलग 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 इंफलेशन का रेट दिया रहेगा इसको कभी भी आप रियल मान ही नहीं सकते इसको नॉमिनल मानना पड़ेगा और सर फैक्टर दि एक्टर क्या-क्या दिया हुआ है 877769.877.769 अब 0.675 तो आज आएगा प्रिजंट वैल्योप कैशन फ्रॉस 461 302 461 702124 अब 0.769 53 99 33 768 489 0.675 51 87 30 59 Finally PVC total कितना या रहा है 15 519965 ठीक है प्रशांथ माइनस प्रेजेंट वैल्यों कैसा उप्लों कॉस्ट अप्रोजेक्ट कितना था कॉस्ट अफ प्रोजेक्ट कितना पंद्रा लग एंपी वी आगें 19965 थोड़ी कहानी मिलिख देते सेंसे एंपी वी इस पॉसिति हुँ था chi है हो प्रोजेश सब्सक्त निक टूड़ी कि एक्सप्टेट एक जहां पर एक से ज़्यादा इंफ्लेशन रेट दिये उसको नॉमिनल में कनवर्ट नहीं किया जा सकता है तो कि हर साल का फिर फैक्टर अलग अलग आएगा और प्रॉब्लम और भी है इंफ्लेशन का रेट रेवेन्यू में अलग दिया अब कोश्चन है कि सर इंफ्लेशन का रेट रेवेन्यू और कोश्ट का नहीं देता बस इंफ्लेशन रेट फैस्ट यर का नौ परसेंट कर सकते पर फैक्टर अलग अलग आएगा पर हम बहुत ज्यादा डीप में ना जाए तो सीधी सी बात है कि आपको एक बात समझना है जहां अलग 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 चीजों के लिए अलग अलग inflation rate है तो फिर आपको जो भी discounting rate है वो कौनसा मारना पड़ेगा नॉमिनल मारना इस इस अधियर और एंशी अफ शॉट फॉर्म यूज कर सकते हैं कि बिल्कुल कर सकते सभी लोग यूज कर रहे हैं तो कोई इस्यू नहीं है जैसे आयरा यूज कर सकते नम इंटरनल लेटों पैसे अटीर और एंशी अप चलता ठीक है तो एक कोश्चन है होमवक दिया हूं मैंने वो कोश्चन आपको करना है क्लास जो है वो अभी दस दिन एट थर्टी तक ही रहेगी सर रेट अगर बिफोर टेक्स होगा तब उसको आफ्टर टेक्स करना होगा वो अभी मैं करवाओंगा वो टॉपिक आएगा कि आफ अगर सिर्फ एक चीज का अलग-अलग रेट दिया है तो पक्का आप साक्षी हम वो कल डिसकस कर लेंगे अगर एक ही चीज का रेट अलग-अलग दिया है तो क्या डिसकाउंटिंग रेट जो है उसको हम नॉमिनल में कर सकते कर सकते क्लास अगले 10 दिन तक साड़े 8 बजे अखी रहेगी उसके बाद में आपकी क्लास ब्रेक लेकर मतलब 10 दिन बाद थोड़ा सा लंबा लिया करूँगा नौवेजे के बाद लिए वो बाद में डिसकस कर देंगे ठीक है थैंक्यू सो मच एक कोश्चन होमवक है वो होमवक करोगी ठीक है थैंक्यू बाए बाए ग नग्डेव टॉली झाल कोश्चन है